सुप्रभात विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर नवल किशोर, सहायक आचार्य हिंदी, आप सभी का ऑनलाइन क्लास में स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, हम बीए द्वितीय वर्ष का हिंदी साहित्य का जो द्वितीय प्रश्न पत्र है उसकी पांचवी और अंतिम इकाई के बारे में पढ़ रहे थे और इस इकाई के अंतर्गत हमने आधुनिक काल के अंतर्गत भारतेंदु युग और द्विवेदी युग की चर्चा पिछले कालांशों में की थी। आज हम उससे आगे छायावाद के बारे में चर्चा करेंगे। आज के कालांश में हम छायावाद का अर्थ, परिभाषा और उसकी जो सा, सामाजिक और सांस्कृतिक दृष्टि है उस पर एक नज़र डालने का प्रयास करेंगे। विद्यार्थियों, आधुनिक काल का जो तृतीय चरण है, इस काव्य को छायावादी काव्य कहा गया है। और मोटे तौर पर देखें तो जो छायावाद की समय सीमा है वह 1920 से लगाकर 1936 तक मानी जाती है। किंतु कतिपय विद्वान जो है समय सीमा को 1918 से लगाकर 1938 भी स्वीकार करते हैं। यदि हम छायावाद के अंतर्गत जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पंत और महादेवी की रचनाएं देखें तो इनकी रचनाएं छायावादी विशेषताओं से युक्त है और परिमाण की दृष्टि से भी पर्याप्त है। अतः छायावाद को इस काल की प्रधान प्रवृत्ति स्वीकार करते हुए इसका जो नामकरण है वह छायावाद करना समीचीन प्रतीत होता है। यदि हम देखें तो छायावादी जो रचना है उनमें उच्च कोटि का कवित्व, अनुभूति की तीव्रता हमें विद्यमान दिखाई देती है। और जयशंकर प्रसाद की जो रचना कामायनी है, कामायनी में छायावादी प्रवृत्तियों का पूर्ण समावेश हमें दिखाई देता है। यदि हम इस काल की तरफ ध्यान दें विद्यार्थियों, छायावाद का जो काल है तो उस काल में भारतीय जनमानस में स्वाधीनता की आकांक्षा, राष्ट्र प्रेम, अहिंसा, गांधीवाद जैसे मूल्य थे वे व्याप्त थे। सदियों की दासता से पीड़ित जनता में स्वातंत्र्य चेतना है वह जोर मार रही थी। परिणामतः सुप्त देश की आत्मा पूरी शक्ति के साथ है वह उद्वेलित हो उठी।
उस काल की कविता पर उस समय के सभी जो महापुरुष हैं, उनके जीवन मूल्यों एवं सिद्धांतों का व्यापक प्रभाव हमें दिखाई पड़ता है। गांधीवाद से प्रभावित कवियों की तो पूरी श्रृंखला ही हमें इस काल में दिखाई पड़ती है। छायावादी कविता में हम देखें तो व्यक्तिकता की जो भावना है वह प्रमुख है। राजनीतिक आकांक्षाओं की पूर्ति न होने से जो निराशा, कुंठा, विक्षोभ उत्पन्न हुआ, उसकी अभिव्यक्ति हमें तत्कालीन काव्य में दिखाई पड़ती है। निष्कर्ष रूप से हम कह सकते हैं कि छायावादी कविता तत्कालीन युग की परिस्थितियों से उद्भूत है। निश्चय ही छायावाद का जो जन्म है वह द्विवेदी युग की प्रतिक्रिया एवं तत्कालीन राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक परिस्थितियों के कारण ही हुआ है, ऐसा हम कह सकते हैं, मान सकते हैं। इससे आगे यदि हम विद्यार्थियों छायावाद का अर्थ और उसकी परिभाषा की तरफ ध्यान दें तो छायावाद का जो प्रयोग है प्रारंभ में व्यंग्य रूप में उन कविताओं के लिए किया गया जो कि अस्पष्ट थी। दूसरे शब्दों में कहें तो जिनकी छाया या अर्थ कहीं और पड़ती थी। कालांतर में यह नाम उन कवियों के लिए रूढ़ हो गया जिनमें मानव और प्रकृति के सूक्ष्म सौंदर्य में आध्यात्मिक छाया अर्थात रहस्यवाद का भान होता था और वेदना की रहस्यमयी अनुभूति की लाक्षणिक एवं प्रतीकात्मक शैली में अभिव्यंजना की जाती। यदि कुछ विद्वानों की इस संबंध में हम परिभाषाओं को लें तो सबसे पहले हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो परिभाषा है उसकी तरफ हम ध्यान देते हैं। शुक्ल जी कहते हैं कि छायावाद का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए। एक तो रहस्यवाद के अर्थ में, जहाँ उसका संबंध काव्य वस्तु से होता है, अर्थात जहाँ कवि उस अनंत और अज्ञात प्रियतम को आलंबन बनाकर अत्यंत चित्रमयी भाषा में प्रेम की अनेक प्रकार से व्यंजना करता है। छायावाद का दूसरा अर्थ प्रयोग काव्य शैली या पद्धति विशेष के व्यापक अर्थ में। स्पष्ट है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल छायावाद का एक अर्थ रहस्यवाद मानते हैं तो दूसरा अर्थ काव्य की विशिष्ट शैली को स्वीकार करते हैं।
अब हम यदि डॉक्टर राम कुमार वर्मा की जो परिभाषा है उसकी तरफ ध्यान दें तो राम कुमार वर्मा कहते हैं कि परमात्मा की छाया आत्मा में, आत्मा की छाया परमात्मा में पड़ने लगती है, तभी छायावाद की सृष्टि होती है। यदि डॉक्टर नागेंद्र की विचारों की तरफ हम ध्यान दें तो वे कहते हैं कि छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है। यह एक विशेष प्रकार की भाव पद्धति है, जीवन के प्रति विशेष भावात्मक दृष्टिकोण है। महादेवी वर्मा अपने विचार व्यक्त करते हुए कहती है कि छायावाद तत्वतः प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत है, उसका मूल दर्शन सर्वात्मवाद है। यदि हम विद्यार्थियों निम्न परिभाषाओं के आधार पर छायावाद के संबंध में यदि निष्कर्ष निकालें, उसके स्वरूप के बारे में बात करें, तो हम निम्नलिखित जो निष्कर्ष हैं वे निकाल सकते हैं। हम कह सकते हैं कि छायावाद में स्थूलता के स्थान पर सूक्ष्मता दिखाई पड़ती है। अगले बिंदु में हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि यह प्रेम, प्रकृति एवं सौंदर्य का काव्य है। तीसरे बिंदु के रूप में कह सकते हैं कि छायावादी जो काव्य है इसमें रहस्यवादी प्रवृत्ति जो है वो विद्यमान है। अगले निष्कर्ष के रूप में हम कह सकते हैं कि इस छायावादी काव्य में अभिव्यंजना पद्धति जो है उसमें नवीनता है। छायावादी काव्य जो है उसमें स्वानुभूति की प्रधानता है। आगे अंग्रेजी की जो रोमांटिक काव्य धारा है उससे ये प्रेरित है। और अंतिम निष्कर्ष के रूप में कह सकते हैं कि इसमें सांस्कृतिक चेतना, मानवतावादी दृष्टिकोण की प्रमुखता है। तो इस प्रकार से विद्यार्थियों यदि निष्कर्ष निकालें तो संक्षिप्त रूप में ये कहा जा सकता है कि प्रेम, प्रकृति और मानव सौंदर्य की स्वानुभूतिमय, रहस्यमय, रहस्यपरक सूक्ष्म अभिव्यंजना जिस काव्य में होती है उसे छायावाद कहा जाता है। आज के लिए इतना ही विद्यार्थियों। अब अगले कालांश में हम जो छायावादी काव्य है उसकी जो प्रमुख विशेषताएं हैं, प्रवृत्तियां हैं, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तब तक आप सभी का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद।